नमस्कार and welcome to my YouTube channel English for All. This is Manis Rai. आज प्रस्तूत है John Kitts की रचना Ode to Autumn. जी, John Kitts की रचना Ode to Autumn. बच्चों, John Kitts, जिनको one of the greatest of English romantic poets कहा जाता है, जिनका जन्म लंदन में 1795 स्वी में हुआ था, और मृत्यू सिर्फ 26 साल की आयू में 1821 स्वी में हो गई थी. बच्चों, इसी अलब अवस्था में इनको टीवी का रोग हुआ और उसी ट्यूबरेक्लोसिस नामक रोग से इनकी मृत्यू हो गई. लेकिन मरने से पहले इन्होंने जो रचनाएं कर दी थी, उन रचनाओं के कारण ये आज भी साहित्य प्रेमियों के दिल में बसते हैं, बच्चों. तो आईए जॉन किट्स की रचना ओड़ टू आटम की सुरुआत करते हैं. बच्चों यह ओड़ टू आटम जो कविता है न यह आटम को संबोधित करते हुए लिखी गई है. यह कुल इसमें 33 पंक्तियां है, 33 लाइन्स हैं और 33 लाइन्स को तीन एस्टेंजाज में बाट दिया गया. इस प्रकार से एवरी एस्टेंजा में 11-11 लाइन्स हैं. फूलों में आटम रितू आने पर कौन-कौन से परिवर्तन हो जाते हैं. बच्चों इससे पहले आप लोग एस्प्रिंग के प्रेज में, एस्प्रिंग की बढ़ाई में प्रसंसा में तारीफ में बहुत सारी कविताएं पढ़े होंगे. लेकिन ये अपनी तरह की ये पहली कविता है, जहां आटम की बढ़ाई है, आटम की प्रसंसा है. तो आईए आटम की प्रसंसा करते हुए जौन-किट्स क्या कहते हैं, जानते हैं. बचों कह रहे हैं कि सीजन ओफ मिस्ट्स, बचों मिस्ट्स का मतलब होता है कुहासा, अर्थाथ जौन-किट्स कह रहे हैं, कि आटम जो है न सीजन ओफ मिस्ट्स है, मतलब ये कुहासे का मौसम है. और मेलो फ्रूट फूलनेस का अर्थ होता है नरम मिठे स्वादिस्ट फलों का अर्थात आटम जो है यह कुहासे का और नरम मिठे स्वादिस्ट फलों का मौसम है close blossom friend close blossom friend का मतलब होता है जिगरी दोस्त पक्का दोस्त जिसको चम भी कहा जाता है लंगोटिया यार समझें आप बहुत करीब का दोस्त तो करें close blossom friend of the maturing sun और यह जो सिजन है autumn का यह maturing sun का मतलब autumn में sun जो होते हैं यह mature हो जाते हैं इनकी किरणे धर्ती तक खूब आती हैं इसलिए वहाँ पे इनको mature कहा गया है तो autumn का season जो है यह खासे का season है यह नरम मीठे स्वाधिस्ट फलों का season है close blossom friend of the maturing sun और autumn जो है यह maturing sun का बहुत करीब का दोस्त है पक्का यार भी है आपसे प्रस्ट पूछा जाएगा कि सूर्य का पक्का दोस्त कौन है तो आप बताएंगे autumn है तो दोनों में बहुत पक्की मित्रता भी है और मित्रता होने के कारण यह क्या करते हैं समझेए conspiring with him और autumn जो है या सूर्य के साथ मिल करके conspire करता है यानि साजिस रचता है यहाँ पे हम कहेंगे योजना बनाता है how to load and blaze with fruit the vines बचों vines का मतलब होता है अंगूर की बेले अर्थात इस रितु में autumn जो है या सूर्य के साथ मिल करके यह योजना बनाता है कि कैसे vines को कैसे बेलों को फलों से लाद दिया जाए that round the thatch eaves run बचों thatch का मतलब होता है फूस की छत वाला घर गाउं में जिसको मड़ई कहते हैं टाटी कहते हैं पलानी कहते हैं यानि फूस के छतों पे फूस के छतों पे जो बेलें फैली हुई होती है उन बेलों को कैसे फलों से लाद दिया जाए autumn जो है न सूर्य के साथ मिल करके योजनाए बनाता है to bend with apples the mossed cottage trees moss का मतलब होता है काई अर्थात काई लगे जो पेड़ होते हैं न autumn जो है सूर्य के साथ मिल करके अपने मित्र के साथ मिल करके योजनाए बनाता है कि जो cottage trees है mossed cottage trees जो काई लगे जो पेड़ है न उन पे भी apples गोओ हो इतने apples लग जाए and feel all fruit with ripeness to the core बच्चों कोर का मतलब होता है अंदर तक दूर तक यहाँ पे autumn जो है सूर्य के साथ मिल करके योजना बनाता है की फूस की छट पे जो बेले घूम रही होती है न वे फलों से भर जाए और जो काई लगे पेड़ है न उस पर भी apple आ जाए और इतने apple आ जाए कि वे भी bend हो जाए जुक जाए and feel all fruit और सभी फल जो है न with ripeness to the core यानि अंदर तक पूरी तरह से पूरी तरह से सारे फल पक जाए इस बात की ओजना autumn सूर्य के साथ मिल करके बनाता है पर जो लिखा ripeness to the core यानि पूर्ण रूप से सारे फल पक जाए उसका कोई हिसा अधपका न रहे कोई हिसा कंचा न रहे इस परकार की ओजना autumn सूर्य के साथ मिल करके बनाता है तो स्वेल दा गोर्ड ही जो गोर्ड जो है न कद्दू जो है न कद्दू फूल जाए मतलब कद्दू भी खूब बड़ा हो जाए इसकी ओजना बनाता है and plump the hazel sales और plump का बच्चो मतलब होता है make flesy or fat गुद्देदार बनाना the hazel sales और hazel का मतलब होता है कड़े छिलके वाले सूखे फल जैसे आखरोट हुआ बड़ाम हुआ काजू हुआ तो आखरोट बड़ाम और काजू को भी गुद्देदार बनाए यानि उनको भी छिलके तक गुद्देदार बनाए with a sweet kernel और उनके अंदर का जो बीज हो होता है कलिया यानि इस रितू में कलिया निकलती है और बहुतेरे कलिया निकलती है लेटर फ्लावर्स फॉर दबीज और यहीं कलिया बाद में फूल बन जाती है जो बीज के जो मधुमक्यों के काम आती है किस काम आती है बच्चों यानि फूलों के रस को चूस करके बीज जो होती है ना सहथ बनाती है नहीं कलिया आगे फूल बन जाती है जो मधुमक्키ों के काम आती है आगे लिखा है बच्चों Until they think warm days will never cease, बचों, cease का मतलब होता है, stop, मतलब रुकना, for summer has overbrimmed their clammy sales, बचों, summer का मतलब सूर्य की वो गर्मी होई, सूर्य की किर्णे होई, और overbrimmed का मतलब होता है, लबालब भर देना, और clammy का मतलब होता है, ठंधा, नम और चिपचिपा, और sales का मतलब होता है, मधुमक्की की छाताओं में, जो वो sales होती है, जो कोशिकाएं होती है, जो वो छेद होती है, उसी को sales बोला है, तो बच्चों, इस रीतु में, सूर्य की किर्णे जो होती है, मधुमक्कीों के छाते को लबालब honey से, लबालब भर देती हैं उन्टिल दे थिंक वार्म डेज विल नेवर सीज यह जब तक मधुमक्यों को लगता है कि यह वार्म डेज यह गर्म दिन यह अच्छे दिन नहीं बितेंगे तब तक क्या होता है कि सारे उनके च्छाते जो होते हैं वे हनी से लबालब भर जाते हैं और उनमें से सहद की कुछ बूंदे ओभर ब्रीम नीचे चूने और टपकने भी लगती हैं और बच्छों जो दूसरा स्टेंजा है इलेबन लाइन्स की यहाँ पे जॉन किट्स जो है न आटम की तूलना एक भूमन से किये हैं एक इस्तरी से किये हैं एक औरत से किये हैं और औरत की तरह ही वह इस रित्व को संबोधित करते हुए क्या कह रहे हैं समझिए यानि कौन है जिसने तुमको नहीं देखा है who had not seen thee oft amid thy store यानि कौन ऐसा है जिसने तुमको एस टोर में यानि जहाँ पे अन को जमा किया जाता है जहाँ पे अनाज को जमा किया जाता है खलीहानों में तुमको नहीं देखा है sometimes कभी-कभी whoever six abroad may find कभी-कभी whoever जो कोई भी six तुमें ढूडता abroad यानि गाउं में, गलियों में, देहातों में may find this sitting careless on a granary floor बचो, granary का मतलब अनागार यानि ऐसा कौन है जिसने तुमको अन के भंडार के बीच बैठा हुआ नहीं देखा है जो कोई भी तुम्हें गाउं में, देहातों में ढूडता है दी sitting careless on a granary floor तो तुमको वह भी अनागारों के बीच अलसाए हुए बैठा देख सकता है दाई हेर, चुकि मैंने कहा न, कि यहाँ पे जॉन किट्स जो है न, आटम की तुलना एक बुमन से किये हैं तो compare करते हुए कहते हैं कि दाई हेर soft lifted by the we knowing wind बच्चो, we knowing wind को कहते हैं, उस हवा को कहते हैं, जिस हवा में ओसावनी होती है जैसे हम लोग भी अपने हाँ, अनाज की ओसावनी करते हैं तो अनाज से जो उसके छिलके होते हैं, हवा में उड़ जाते हैं और अनाज एक जगा गिर जाता है और छिलके हाव में उड़ जाते हैं तो उसी वी नोइंग विंड में यानि जब अनाज की ओसावनी होती है तो उससे जो हवा निकलती है दाई, हेर, सॉप्ट लिप्ट तुम्हारे जो सुन्दर बाल है वे थोड़े से उपर उठते हैं और और अने हाफ रिप्ट फोरो साउंड असलीब या तुम्हार रिप्ट फोरो बचो फोरो जो होता है न इसको हम लोग जैसे आप लोग बीज गिराने के लिए खेतों की जुताई करते हैं तो हल की जुताई करने से जो उसमें खेतों में जो रेखा बन जाती है न उसी को हल या फरो कहते हैं तो जॉन किट्स कहते हैं कि विनोविंग विंड में तुम्हारे बाल धीरे धीरे उड़ते हैं और और अने हाफ रिप्ड फरो साउंड असलीप या तुम आधे फसल काट दी गई फरो में नालियों में क्यारियों में गहरी नींद में सोई हुई रहती हो जब कोई देहात में जाए तो तुम्हें वहाँ पे आसानी से देख सकता है ड्राउज्ड विद दा फ्यूम और पॉपीज और कभी-कभी पॉपीज बचों पॉपीज जो है न यह गहरे लाल रंग का जंगली फूल है इसमें मादकता होती है और ड्राउज्ड का मतलब होता है उंगना होता है तो ड्राउज्ड विद दा फ्यूम और पॉपीज और कभी-कभी तुम फूलों की मादकता में उंग रही होती हो मदमो और जब तुम मदहो सोजाती हो तब क्या होता है सुनिए while die hook यानि हुक मतलब यहाँ पे समझी आप हसिया जिससे फसलों की कटाई होती है while die hook as pairs the next swede और जो swede का मतलब होता है वो जमीन का बड़ा टुकड़ा कहिए या चौड़ी पट्टी कहिए तो जब तुम जब तुम पॉपीज के नसे में मदमस्त हो जाती हो मदहोस हो जाती हो तो die hook तुमारी जो हसिया है न as pairs the next swede तो तुमारी जो हसिया है न अगले खेत के फसल को काटना भूल जाती है and all its twinned flowers और अन के साथ साथ उसके फूल भी खेतों में खड़े रह जाते हैं और तुम उनको काटना भूल जाती हो क्यों क्योंकि तुम poppies के क्योंकि तुम फूलों की मादक्ता के कारण मदहोस हो जाती हो उसके सुगंध के कारण तुम मदहोस हो जाती हो और तुम अपना काम भूल जाती हो या तुम वो फरो में जो अनाज बोने के लिए जो लकीरे बनती है ना उसमें तुम गहरी निंद में सो जाती हो इस कारण तुम अपने कुछ काम भी भूल जाती हो And sometimes और कभी-कभी Like a gleaner, thou dost keep a steady thy leaden head across a brook बचो, brook का अर्थ होता है, a small flow of water, छोटी जलधारा कहने का मतलब है कि end sometimes और कभी-कभी Like a gleaner, एक gleaner की तरह, एक क्लिशक की तरह, यानि फसल ढोने वाले की तरह A steady the leaden head, जो फसल तुमारे खेत में बच गई होती है ना उसको तुम बोजे के रूप में बाद करके A steady the leaden head, अपने सर पे रख लेती हो और एक रौसे brook और पानी की पतली जलधारा को तुम पार कर रही होती हो या और या by a cider price बचो cider समयते हैं ना जो एपल को एपल से जो जूस निकालने का मसीन होता है ना उसको बोलता है cider price और कभी कभी cider price के पास बैठ करके with patient look बहुत ही धैरे के साँ तुम उस मसीन को देखती हो जिसमें एपल को करस करके जूस निकाला जाता है दावु आचेस्ट दे लास्ट उजिंग्स hours by hours बचो उजिंग्स का मतलब होता है बाहर निकलने वाली भूंदे या रिशाव और जब एपल को प्रेस कियाता है ना उस मसीन से तो एपल से जो जूस निकलती है ना उसके अंतिम भूंद तक तुम उसको patient look बहुत ही धैरे के साथ घंटों बैठ करके देखती हो तो बच्चों ये दूसरी स्टेंजा थी 11 lines की जिसमें एक भूंद की तरह जॉन किट्स ने address किया है autumn को अब आईए last जो 11 lines है इन 11 lines में क्या होता है जॉन किट्स क्या कहते है समझे यहाँ पे वो autumn की प्रसंसा करते हैं और फिर कुछ जीवों के नाम लेते हैं कि कौन-कौन से जीव इसमें नाचते हैं कौन-कौन से जीव इसमें गाते हैं और यहाँ पे autumn का महाल कैसा होता है समझे where are the songs of spring जॉन किट्स कहते हैं where are the songs of spring यानि बच्चों अकसर आप लोग spring की महता में spring की प्रसंसा में बहुत सारे आप गाने भी सुनते होंगे कभी तना भी पढ़े होंगे तो जॉन किट्स पूछते हैं कि where are the songs of spring यानि बसंत के गीत कहां है यानि बसंत के गुणगान करने वाली रचनाएं कहां है where are the way कहां है think not of them ए autumn तुम बसंत के spring के तुम spring के गीतों के बारे में मत सोचो उनके बारे में थोड़ा भी बिचार मत करो thou hast thy music too क्योंकि तुम्हारा अपना गीत है तुम्हारे पास अपना music है अपना गीत है इसलिए तुमको spring के गीत के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है while bard clouds bloom the soft dying day soft dying day का मतलब दिन धीरे धीरे ढल रहा होता है जब साम होती है तो साम के समय जो सूर्य की रोसनी होती है तो वह जब पढ़ती है कि clouds पे जब बादलों पे पढ़ती है तो bloom तब ये बादल जो होते है सूर्य की रोसनी पढ़ने से साम के वक्त चमक पड़ते है and touch the stable planes with rosy hue बचो hue का मतलब आप समझेंगे collar यानि कहने का मतलब हुआ कि संध्या के समय साम के समय जब सूर्य आराम से ढ़ल रहे होते है तो जब उनकी रूसनी बादलों पर पड़ती है तो बादल बचों चमक उठते है and touch the stable planes और stable समझते है जैसे गेहूं की कटनी होती है धान की कटनी होती है तो आप फसल काट लेते हैं उसका कुछ हिस्सा जमिन से लगा हुआ छूट जाता है उसी को बोलते हैं stable तो यहाँ पर जोनकीट्स कह रहे हैं कि गुलाबी गुलाबी रंग के वे दिखते हैं और फिर मन को मोह लेते हैं कहने का मतलब है कि जब soft dying day साम के समय जब सूर्य की रोसनी clouds पे पढ़ती है बादलों पे पढ़ती है bloom तो वे चमक उठते हैं वे खिल उठते हैं और वहीं रोसनी जब नीचे धरती पर फसल कड़ जाने के बाद जब खित पे पढ़ती है तो रोजी ही उनका रंग भी बच्चों गुलाबी हो जाता है और ये मन को मोह लेता है आगे लिखा है देन इने wellful choir देन इने wellful choir तब बच्चों the small nets more और जब साम हो जाती है तो साम हो जाने के बाद जो nets जो है नइ, इन्सेक्ट है, एक कीड़ा है ये भी बजाब करता है इने wellful choir बच्चों इने wellful choir का मतलब हुआ कि जब ये समू में हो जाते है nets जो होते है ये भी choir भी समू में हो जाते है और बिलख बिलख करके वेलफुल का मतलब बिलखना होता है बिलाप करना होता है तो ये भी बच्चों जब साम हो जाती है तो जो नैट्स होते हैं जो इंसेक्ट होते हैं ये भी बिलाप करते हैं और सोक मनाते हैं एमांग दर रीभर सैलोज और रीबर में जो सैलोज है ना जो बेत के जो पेंड होते हैं ना उन्ही पेंडों के बीच बैठ करके ये भी सोक मनाते हैं born aloft or sinking as the light wind lives or die जो बेत के पेड़ होते हैं वे पानियों के उपर ही तैरते रहते हैं और हवा जब बहुत तेज बहती है तो पानी में डूब करके वे मर जाते हैं और हवा हलकी बहती है तो वो खड़े रहते हैं तो उन्हीं बेत के पेड़ों के बीच ये nets जो है ना साम हो जाने के बाद ये भी बिलाप करते हैं दुख में कस्ट में बिलख बिलख करके रोते हैं और सोक मनाते हैं और फूल ग्रोन लैम्स लावड ब्लीट फ्रॉम हिली बॉर्ण बॉर्ण का मतलब मेमना होता है और जो फूल ग्रोन लैम्स होते हैं वे ब्लीट करते हैं मिमी आते हैं मेम ये करते हैं फ्रॉम हिली बॉर्ण यानि पहाड़ी के किनारों से बॉरन का मतलब किनारा होता है पहाड़ के किनारों से वे मिमियाते हैं हेज क्रिकेट सिंग और जो क्रिकेट से जो जिंगूर है ये भी गाते हैं यानि आटम में लैम्स जो है वो बलीट करते हैं मिमियाते हैं rets soak मनाते हैं और crickets भी गाने गाते हैं now with treble soft और treble soft का मतलब हुआ तीगूना टेबल का मतलब तीगूना होता है और soft का मतलब नरम मुलायम और फिर तीगूने softness के साथ the red breast whistles from a garden croft और फिर क्या होता है कि बहुत ही नरम आवाज में the red breast जो robin चनिया होती है वह भी गाती है from a garden craft एक बगीचे के कोने से robin चनिया भी गाती है and gathering swallow जो होती है यह भी अकास में कठे हो जाते हैं and twitter in the skies और अकास में यह भी गीत गाते हैं तो यह थी बच्चो जोन किट्स की काल्ज़ई रचना ode to autumn यह poetry आपको कैसी लगी बच्चो अगर पसंद आई हो तो please channel को subscribe करें video को like करें अपने मित्रों से भी share करें और जाते जाते मेरे साथ बोलें जय हिंद